हलो मैं उश्वेतांक और आप देख रहे हैं लेलिंग टॉप सिनेवा नेक्फ्लिक्स पर एक फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम है जादूगर मगर यह फिल्म फुटबॉल पर बेजड है मध्य प्रदेश में नीमच नाम का एक शहर है यहां से दाबोलकर नाम के एक बड़े मश्चूर फुटबॉलोड निकले थे तब से उसी लाकी में फुटबॉल का बड़ा जोर रहता है नीमच में आदर्श नगर नाम का एक महला है इनकी एक फुटबॉल टीम है जो सालों से इंटर महला फुटबॉल पुर्णमेंट में हिस्सा लेती आई है अच्छे प्लेर है या तो मीनू का प्यार पूरा होगा या आदर्श नगर फुटबॉल टोर्नमेंट जीत पाएगी जादुगर आइडिया की लेवल पर बिजार साउंड करती है मगर यही चीजी से खास बनाती है जब तक आप कुछ नया अलग ट्राइग नहीं करेंगे कुछ नया कैसे कर पाएंगे जादुगर कई मसलों पर बात करती है फिल्म में फुटबॉल है मैजिक है लव स्टोरी है एक लव्योर दुरोनाचारे वाला माइटोलोजिकल एंगल भी दिखता है इन धे सारी चीजों के बीच यह फिल्म कंफ्यूस सी हो जाती है उसे नहीं पता कि किस सरफ ज मीनु को समझाते हुए कहते हैं कि उसे अपने पापा का अधूरा सपना पूरा करना है इसके जवाब में फुटबॉल खेलने के प्रेशर से फ्रॉस्ट्रेट हो चुका मीनु कहता है मुझे नहीं धोना खांदानी सपनों का बोज यह इंडिया है बड़ी कॉमन प्रथा है जो पिता नहीं कर पाया उसे उम्मीद रहते ही कि उसका बेटा वो करके दिखाएगा बेटे से कोई नहीं कूछता कि वो पापा का सपना पूरा करना चाहता है या खुद के देखे हुए सपने यह अपने हाई इतना कॉमन है कि इस पर सिरसली बात भी नहीं होती जादूग फोन चेकना कर सकें मामला फोड़ा टाइड और क्रिस्प हो सकता था जादूगर के डायलॉक्स मरिदार है धेर सारा वर्ड प्ले है वो चीज़ इस फिल्म के देखने के एक्स्पीरियंस को बेहतर बनाने की कोशिश करती है जादूगर में दो चीज़े कमाल लगती है अव जाकि क्रिडिट प्लेट पर उनका नाम जीतू ही दिखलाई पड़ता है जीतू ने अपने लिए एक अलग स्पेस बना लिया है अपने करियर में अधिकतर मौकों पर उन्होंने छोटे शेहरों के बॉय नेक्स जोर वाला करेक्टर प्ले किया है यह चीज उन पर फपती है इस फिल्म में दो मोमेंट्स ऐसे हैं जहां जीतू माइटी इंप्रेसिव लगते हैं पहला सीन वो जिसमें अपनी पहली बार अपनी गल्फरिंड के पिता से मिलने जाते हैं और वहाँ एक मोमेंट है जहां जीतू पर शारुखन का हैंगोवर दिखता है मगर वो उसे अप पूरी दरण नहीं रो रहा है दिशा का रोल किया है लव आजकल फिर्म आरुशी शर्माने वह अपने लाइफ में जो कुछ भी कर रही है उसकी वजह है आरुशी को फिल्में ठीक ठाक स्क्रीन टाइम मिलता है और उसमें वो डीसेंट लगती है जावेज जाफरी ने के अक्टर को और एक्स्प्लोर करना चाहिए उन्हें भी मज़ा आएगा और देखने वालों को भी जादूकर में मनों जोशी भी छोटे से किरदार में दिखाई देते हैं जादूकर अलग किस्म के सब्जेक्ट पर बनने के बावजू लीग पगड़कर चलती हुई सी करने के कोशिश के लिए मार्ग चोटने चाहिए यह मारा माना है आपको क्या लगता है अमें करण बाक्स पर लिखके बताईए जादूगर को आप नेट फ्लिक्स पर स्ट्रीम कर सकते हैं मैं ता श्वेता आंक और आप देख रहे हैं थे ललनेट अप सेने मा शुक्रिया